सरकार ने बजट में लिए हुए अपने टैक्स फैसले पर यू टर्न ले लिया है, यानी indexation पर केंद्र सरकार का यू टर्न आ गया है। और देखिए विरोध के आगे कैसे झुक गई है सरकार, जनता को बड़ी राहत मिल गई है। मैंने पूरा शो करके आपको बताया था कि कैसे indexation हटाकर लोगों में विरोध था। और देखिए अभी-अभी खबर आई है कि कैसे सरकार ने सोच लिया है कि जो फाइनेंस बिल में indexation को हटाया गया था उसके लिए हम ऑप्शन दे देंगे, यानी अदर साफ लिखा हुआ है कि 23 जुलाई 2024 से पहले आपकी जितनी भी संपत्ति है, जितना भी एसेट है, जितना भी ज़मीन है, तो अब आपके पास दो ऑप्शन होंगे। या तो जो पुरानी स्कीम चलती थी टैक्स की, जब 20% टैक्स लगता था विथ indexation, indexation एक बेनिफिट है जिससे महंगाई और जितनी भी आपकी कीमत होती है संपत्ति की वो बैलेंस होती है, तो ये पुरानी रिजीम थी। लेकिन ब-, जैसे ही बजट में ऐलान हो गया था कि हम indexation हटाते हैं और 12.5% टैक्स कर देते हैं, तो ये न्यू स्कीम थी और वो जो पुरानी वाली थी उसको ख़त्म कर दिया था। लेकिन अब सरकार ने, क्योंकि इतने सारे विरोध हुए, आपको पता है जनता ने विरोध किया, इधर सारे विपक्षियों ने विरोध किया, और उसके बाद फाइनली अब सरकार ने चेंजेस करने की ठान ली है। उन्होंने ये कहा है कि 23 जुलाई 2024 से पहले जितनी भी आपकी संपत्ति है आपके पास ऑप्शन होगा, या तो पुरानी स्कीम चूज कीजिए या नई स्कीम चूज कीजिए। मैं आपको आसान शब्दों में एक बार फिर से याद दिला देती हूं कि indexation होता क्या है। तो देखिए, जब बजट 2024 का ऐलान हुआ तो उसमें यह कहा गया कि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स, उसका जो टैक्स है हम 20% से 12.5% कर देंगे। यानी आपको, यानी जनता को अपना संपत्ति अगर आप बेचते हैं उससे जो मुनाफा होता है उस पे सरकार को टैक्स कम देना पड़ेगा, क्योंकि पहले 20% था और अब 12.5% है। लेकिन ये भी कहा कि हम indexation हटाते हैं, और indexation होता क्या है आप इससे समझिए। बजट 2024 के ऐलान से पहले आप इमेजिन कीजिए कि साल 2000 में आप आपने कोई भी एक संपत्ति खरीदी, मकान खरीदा, जमीन खरीदी 20 लाख में, फिर साल 2009 में इसको 35 लाख में बेच दिया, तो आपके पास कितना मुनाफा हुआ, आपकी कमाई हुई, आपकी कितनी कमाई हुई, 15 लाख रुपए। तो अब आप इस 15 लाख पे टैक्स देंगे। देखिए पहले क्या होता था कि सरकार को टैक्स देना होता था 15 लाख जो आपका मुनाफा हुआ है उसमें से indexation माइनस कर दीजिए। indexation एक ऐसी वैल्यू होती है जो जैसे जैसे संपत्ति की वैल्यू बढ़ती जाती है तो महंगाई से उसको बैलेंस करती है। तो 15 लाख मुनाफे में से अगर आप indexation माइनस करते हैं, देखिए indexation बेनिफिट मतलब कीमत को महंगाई से बैलेंस करना, और सरकार को आप टैक्स 15 लाख माइनस और ये जो पूरा indexation का अमाउंट है वो करेंगे, तो आपको सरकार को टैक्स कितना देना होता था, इस 5 लाख पर 20% LTCG tax यानी long term capital gain tax, और इस पे आप सरकार को टैक्स देते थे तकरीबन एक लाख रुपए, one lakh one thousand five hundred and forty two. तो ये तो पहले होता था, लेकिन जैसे ही बजट आता है सरकार कह देती है कि हम indexation बेनिफिट को हटाते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि सरकार को टैक्स अब जो आपकी कमाई हुई है पंद्रह लाख रुपए, उस पे आपको सीधा सीधा 12.5% देना होगा LTCG. और उसके बाद अगर आप सरकार को कितना पैसा देंगे, one lakh eighty seven thousand five hundred, यानी आप देखिए आपको जो घाटा हुआ, पहले तो आप सरकार को इतना दे रहे थे तकरीबन one lakh one thousand five hundred forty two, लेकिन indexation हटने के बाद आप इतना दे रहे थे, तो आपको घाटा कितना हुआ? आपको तकरीबन eighty five thousand nine hundred and fifty eight का घाटा घाटा हुआ। अब इस बात पे बहुत ज़्यादा विरोध हुआ, पूरे के पूरा आपने राघव चड्ढा की मैंने आपको बाइट सुनाई थी कि कैसे उन्होंने पूरे संसद में इस मुद्दे को उठाया, फिर कैसे पूरा विपक्ष लग गया कि कैसे आपने टैक्स सिस्टम में आप जनता के मुनाफे में से सरकार ज़्यादा पैसे कमाना चाहती है, और उसके बाद ये ऐलान हो गया है कि indexation का हम आपको, हम इसको वापस लाते हैं और हम जनता को पूरा का पूरा ऑप्शन देंगे कि या तो पुरानी स्कीम चूज़ करे या तो नई स्कीम चूज़ करे। तो अब विपक्ष को एक और बड़ा टॉपिक मिल गया है कि हमारे विरोध के आगे कैसे सरकार झुक गई और कैसे सरकार ने बजट में ये जो भी नियम लाया था, पॉलिसी लाया था, बिना सोच समझ के लाया था, क्योंकि जैसे ही विरोध हुआ तो सरकार ने अपने डिसीजन को यानी बैकफुट पे आ गई और ये अब विपक्ष के लिए एक बहुत बड़ी जीत मानी जा रही है। मैं हूं Rimjhim Jethani, इस वीडियो पर आपकी क्या राय है मुझे ज़रूर बताइए। News24 देखते रहिए, फिर मुलाकात होगी।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.